अस्टर के प्लांट में आपको भी दोस्तों ये समस्या देखने को मिल रही है तो बिल्कुल ना घबराएँ, क्योंकि आज का ये टॉपिक बहुत ही आसान और बहुत ही अच्छा है दोस्तों, जो इस प्लांट को काफ़ी हेल्दी बनाता है। बस 10 दिनों में इसका रिजल्ट आपके सामने होगा दोस्तों। तो जो हम आज के प्लांट में फर्टिलाइज़र यूज करेंगे वो बहुत ही खास है दोस्तों और हमारे प्लांटों के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, स्किप बिल्कुल मत करिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं।
हेलो एवरीवन, चटपटी ज़िंदगी में सभी दोस्तों का स्वागत है। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं।
ये जो फर्टिलाइज़र है दोस्तों हमारे प्लांटों में क्या काम करते हैं, उनका क्या ग्रोथ करता है और जिससे कि हमारे मरते हुए प्लांट भी काफ़ी हेल्दी हो जाते हैं। तो दोस्तों ये देखिए अस्टर का फूल है, ये हाइब्रिड का अस्टर है दोस्तों। मेरे पास दो कलर की है अस्टर का फूल है दोस्तों, ये पिंक कलर का और एक डार्क पिंक कलर का है दोस्तों। इसमें इस प्लांट में मैंने 10 दिन पहले अप्लाई किया था ये फर्टिलाइज़र, जिसका रिजल्ट आप देख ही रहे हैं कितने ज़्यादा मात्रा में बड्स बने हुए हैं। और ये देखिए हर ब्रांचेज में इसके बड्स बन रहे हैं। ये काफ़ी खूबसूरत होता है दोस्तों, गुलदाउदी के जैसे इसके फ्लावरिंग होते हैं और इसके दो तीन कलर में इसके फूल आते हैं। इसकी पत्तियां भी देखिए दोस्तों कितनी हेल्दी और काफ़ी बड़ी बड़ी होती हैं और छोटे से छोटे ब्रांच में भी बड्स ग्रो कर रहा है। तो दोस्तों जो इसमें न्यूट्रिएंट्स मैंने डाला उसका रिजल्ट यही है कि आप 10 दिन पहले मैंने इसमें डाला और आज का रिजल्ट मेरा कुछ इस तरह है। तो दोस्तों इसी तरह इस सारे पॉइंट पर ये बड्स बनेंगे और कुछ ही दिनों में ये प्लांट हमारा काफ़ी बुशी हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख ही रहे हैं इसके कितने बड़े साइज के फ्लावरिंग स्टार्ट हो रहे हैं। छोटे-छोटे बड्स तैयार होते होते बहुत बड़े हो जाते हैं। ये हमारा दूसरा अस्टर का प्लांट है दोस्तों, देख ही रहे हैं इसके फ्लावरिंग अचानक रुक गई है और इसके पत्ते भी पीले पड़ के सूखने लगे। दोस्तों इस प्लांट में जो न्यूट्रिएंट्स की कमी हो गई है दोस्तों, उस न्यूट्रिएंट्स को हम इस प्लांट में देंगे और 10 दिन में ही इसका रिजल्ट आपको दिखाएंगे, क्योंकि ये अचानक ही प्लांट में ग्रोथ बिल्कुल ही ख़राब होने लगे। बहुत ही खूबसूरत इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हुई थी। तो दोस्तों इसमें न्यूट्रिएंट्स में जो जो कमी है आज इन प्लांटों को देंगे और आपको पूरा डिटेल इस वीडियो में मिलेगा। तो दोस्तों इसलिए वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें, पूरा वीडियो आप देखिए। तो दोस्तों ये देख ही रहे हैं इसकी मिट्टी काफ़ी सख्त है। तो सबसे पहले दोस्तों इस मिट्टी की हमें कोराई करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके जो सूखे पत्ते उसे हटाते हैं दोस्तों। ये देखिए हमारा मिट्टी बिल्कुल सख्त हो चुकी है, क्योंकि हमें पंद्रह पंद्रह दिन पर अपने पॉट की कोराई करते रहने चाहिए। इसमें देखिए इसकी रूट जो है ऊपर की तरफ आ गए हैं। कोराई करने से हमें फ़ायदा ये होता है कि हमारी जो नीचे की गिल्ली मिट्टी हो ऊपर की तरफ आ जाती है और हमारी मिट्टी में नमी की जो स्रोत होती है वो बरकरार रहती है। तो दोस्तों इस तरह कोराई करने के बाद हमें इसमें केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज करेंगे दोस्तों, क्योंकि हमारे प्लांटों को भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि इस प्लांट में फर्टिलाइज़र है। तो दोस्तों ये देखिए एन पी के ट्वेंटी ट्वेंटी ये हमारे प्लांटों में क्या करता है दोस्तों। दोस्तों इसमें एन पी के ट्वेंटी ट्वेंटी में नाइट्रोजन और फास्फोरस होता है दोस्तों, जो हमारे प्लांटों को काफ़ी हेल्थ करता है। नाइट्रोजन हमारे पत्ते को ग्रीन रखता है और उसमें बर्ड्स बनाने में मदद करता है और जिससे कि इसके ब्रांच भी बड़े होते हैं और ये इसमें जब ब्रांच बड़े होंगे दोस्तों तो यकीनन उसमें फ्लावरिंग स्टार्ट होंगी। लेकिन उसके लिए रूट डेवलप करने के लिए फास्फोरस काम करता है दोस्तों। तो फास्फोरस हमारे रूट को काफ़ी अच्छा डेवलप करता है। अगर ये दोनों खाद हमारे प्लांट को मिलेंगे तो यकीनन हमारा प्लांट अच्छा ग्रोथ करेगा। और ये केमिकल फर्टिलाइज़र है दोस्तों, आप इसे छोटी सी चम्मच में देखिए, बहुत ही छोटा चम्मच है, ये पॉट के मुताबिक मैंने एक चम्मच डाला है। दोस्तों इसका ध्यान रखें कि आप ज़्यादा केमिकल का यूज ना करें। दोस्तों इसके बाद जो चीज़ हम मिलाएंगे वो हमारे प्लांटों के लिए ज़्यादा ही फ़ायदा करता है। तो चलिए दोस्तों इसमें जो दूसरा चीज़ हम मिलाते हैं उसे देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने दो दिन पहले ये फल है, ये हमारे सड़े गले जो फल होते हैं दोस्तों, हमारे किसी काम के नहीं है, लेकिन हमारे प्लांटों के लिए बहुत ज़्यादा ये मात्रा में फ़ायदा करते हैं। तो दोस्तों इसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स गुण भरे होते हैं, इसमें जिंक और आयरन की भरपूर मात्रा रहती है जो हमारे प्लांटों को काफ़ी हेल्दी रखता है। तो ये देखिए, एक गिलास मैंने कम से कम सौ एम एल इस पानी को हम लेते हैं। इस लिक्विड को हम अपने डायरेक्ट अपने प्लांटों में नहीं डालेंगे दोस्तों। तो दोस्तों ये जो हमारा सौ एम एल है, कम से कम इसमें दो सौ एम एल हम पानी डालेंगे, तभी हमारा ये प्लांटों में देने लायक हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसे अच्छे तरह से मिलाने के बाद ये देखिए हमारा फर्टिलाइज़र बिल्कुल इस तरह से तैयार हो जाता है दोस्तों। तो दोस्तों इस लिक्विड को हमें देना कैसे है, तो दोस्तों इसे जब भी आप डालिए मॉर्निंग के टाइम पर ही अपने प्लांटों में दीजिए, जिससे कि इसको नए ग्रोथ हो। विंटर सीजन में खासकर हमें कोई भी फर्टिलाइज़र मॉर्निंग के टाइम पर ही देना चाहिए, जिससे कि ये दिन भर प्लांटों को अच्छा सा हेल्प कर सके। दोस्तों इस फर्टिलाइज़र को हमें इतना ही देना चाहिए कि नीचे से ये पानी ड्रेन होकर ना निकले। तो दोस्तों कुछ ही दिनों में इसका रिजल्ट आप देखिएगा। ये देखिए दोस्तों, दस दिन के बाद ही हमारा ये प्लांट कितना हेल्दी हो चुका है। ये बिल्कुल आपको यकीन नहीं होगा दोस्तों कि इसकी जो पत्तियां सूख के गिर रही थी, आज के डेट में देखिए दोस्तों ये कितना अच्छा ये प्लांट है। तो दोस्तों आप, आप भी ऐसे मरते हुए प्लांट को बचा सकते हैं और काफ़ी ही कम आसान तरीक़ों से अपने gardening की आप शौक़ को पूरा कर सकते हैं। और कुछ ही दिनों में देखिए दोस्तों इसमें कितने नए नए बर्ड्स बनते हैं और काफ़ी खूबसूरत ये फ्लावरिंग करता है। तो दोस्तों अगर आप लोग को ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। ऐसे ही अच्छे वीडियो के साथ फिर मिलते हैं, तब तक टेक केयर, बाय बाय।